नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी Astar Blouse Cutting and stitching. तो यहाँ पे देखिए, हम सबसे पहले अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा कपड़ा है साड़ी का तो उसको हम बाद में काटेंगे। तो देखिए, अस्तर को हमें डबल करके रखना है पहले इस तरीके से। ये हमारा डबल है, तो ऐसे करके हमने इसको डबल कर लिया। अब हमें अपने ब्लाउज का नाप लेना है। तो देखिए, ब्लाउज से हम कैसे ब्लाउज को बनाएं, तो यहाँ पे हमें सबसे पहले अपने ब्लाउज को इस तरीके से रखना है। तो देखिए, यहाँ पे हमारी जो चेस्ट है वो है 19, यानी कि एक साइड 19 है और पीछे भी 19। तो यहाँ पे देखिए हमारी चेस्ट है वो 38 है, तो 38 चेस्ट है और इसके शोल्डर है वो है 10 इंच। अब हमें इसकी लंबाई का नाप लेना है। तो यहाँ पे इसकी जो लंबाई है वो 15 इंच है। तो यहाँ पे हमें 3 नाप लेना जरूरी है। सबसे पहले चेस्ट का लेंगे, शोल्डर का लेंगे और फिर लेंगे इसकी लंबाई का। तो देखिए, यहाँ पे हमें 19 इंच पे एक निशान लगाना है पहले। ये हो गया हमारा चेस्ट का, डबल है कपड़ा हमारा इस तरीके से। उसके बाद हम यहाँ पे 3 या 4 इंच लेंगे सिलाई के लिए कपड़ा अलग से, क्योंकि यहाँ पे गुंजाइश हमें ज़्यादा रखनी है, क्योंकि बाद में हम इसको ढीला भी कर सकते हैं। कस्टमर की डिमांड है कि थोड़ा ढीला रखना। तो यहाँ पे हम गुंजाइश ज़्यादा ले रहे हैं क्योंकि कस्टमर ने बोला है कि हमारी गुंजाइश ज़्यादा रखना है, तो यहाँ पे हम 4 इंच ले रहे हैं। तो अब हम देखो इसको करेंगे छोटा बड़ा, इस तरीके से हमें छोटा बड़ा करना है। अब यहाँ पे हमारी जो लंबाई है, जैसे हमारे ब्लाउज की लंबाई 15 इंच है, तो हमें यहाँ पे लेना है 16 इंच और आगे का पल्ला 1 इंच लेंगे बड़ा। तो यहाँ पे हमने 16 इंच लिया और 1 इंच लिया बड़ा और इसको हमें ऐसे करना है। अब 10 इंच के हमारे शोल्डर थे, तो हम यहाँ पे लेंगे 5.5 इंच, आधा इंच हम इसको बड़ा ही लेंगे क्योंकि सिलाई में जाएगा ना। अब 6 इंच लेंगे हम यहाँ पे आरोमल और यहाँ पे हमें ऐसे गोलाई। गले की चौड़ाई हमें 2.5 इंच की लेनी है। अब देखो यहाँ पे हमारे गले की लंबाई है वो है 6.5 इंच आगे का, तो यहाँ पे आगे का गला हमारा 6.5 इंच का रहेगा और यहाँ पे हम ऐसे गोलाई। तो देखिए जो खुले वाले पार्ट हैं यहाँ पे हमें निशान लगाना है।
तो इसमें से हम एक पार्ट निकालेंगे, एक पीछे का इसको निकालेंगे और यहाँ पे आगे के पार्ट में हमें तीरा और टक्स का निशान लगाना है। तो यहाँ पे हमें आधा इंच कटिंग करना है आरुमल। ये ज़रूरी है कि झोल ना आए, आधा इंच यहाँ पे कटिंग करना है। अब हमें तीरे का निशान लगाना है यहाँ पे चौदह इंच पे, इस तरीके से। और इसको देखो हम ऐसे ऊपर की साइड एक इंच लेंगे और यहाँ पे ऐसे ऐसे करके निशान लगा लेंगे। अब हमें टक्स का निशान लगाना है यहाँ पे दस इंच पे। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो साढ़े नौ इंच हमारा फिटिंग का कपड़ा है। अब देखिए यहाँ पे हमारा साढ़े नौ इंच फिटिंग का कपड़ा है, तो हम मान के चलो नौ इंच, तो नौ इंच का हम आधा कर लेंगे। तो नौ इंच का आधा करने से साढ़े चार इंच पे आएगी सीधी सीधी हमारी प्लेट। तो इसमें क्या है, आधा इंच आपका कभी भी, जैसे फिटिंग का कपड़ा हमारा साढ़े आठ इंच है तो आप यहाँ पे चार इंच पे ही निशान लगाएं। तो यहाँ पे साढ़े नौ इंच है हमारा फिटिंग का कपड़ा, तो देखिए आधा इंच हम यहाँ पे कम कर लेंगे। यहाँ पे हम आधा इंच कम करेंगे तो प्लेट और भी अच्छी आएगी, हमारी पीछे की साइड नहीं जाएगी। तो जब भी आपका आधा इंच ज़्यादा कपड़ा यहाँ पे हो रहा है, साढ़े आठ इंच हो रही है फिटिंग, तो आपको चार इंच पे ही निशान लगाना है, आठ इंच का ही आधा करें। तो हमेशा आप इस बात का ध्यान रखें कि ये प्लेट हमारी बराबर आनी चाहिए, एकदम बीच में आनी चाहिए। अब यहाँ पे लेंगे हम दो इंच की दूरी, हर साइड में हमें दो दो इंच की दूरी लेनी है इस तरीके से। तो यहाँ पे हम ऐसे, और यहाँ पे हमें आधा इंच काटना है तीरा, क्योंकि यहाँ पे हम प्लेट डालेंगे ना तो इसको थोड़ा छोटा ही रखेंगे और कैंची के कट लगा लेंगे। इससे क्या है, दोनों साइड हमारे बराबर निशान बन जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा ये आगे का हो गया और पीछे का हम गला बड़ा बनाएंगे। तो जैसा हमारा ब्लाउज है ना, ब्लाउज का गला है उसी के नाप का रखना है। तो पीछे की जो प्लेट है वो हम इस तरीके से निकालेंगे, एकदम शोल्डर से बीच में। अब देखिए ये हमारा पीछे का गला है, तो इसको हमें ऐसे रखना है इस तरीके से, और यहाँ पे निशान लगा लेंगे जितना भी ये हमारा लंबाई में बड़ा है ऐसे करके। तो ये हमारा पीछे का हो गया। अब हमें बाजू निकालनी है। तो देखिए सबसे पहले हमें अस्तर की चौड़ाई देखनी कितनी है इसकी चौड़ाई।
तो यहाँ पे इसकी जो चौड़ाई है वो है साढ़े सोलह इंच और इसको हमें ऐसे करके डबल करना है। अब देखिए हमें बाजू की लंबाई रखनी है ग्यारह इंच, तो हम बारह इंच पे निशान लगाएंगे ऐसे। और यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच, इसको हमें ऐसे ऊपर की साइड लेके जाना है। आधा इंच यहाँ पे कटिंग करना है, क्योंकि कस्टमर ने बाजू की लंबाई का नाप दिया था और ग्यारह इंच की उसकी लंबाई थी। अब हम कपड़े को डबल करेंगे। देखो ऐसे यहाँ पे ये बॉर्डर है और यहाँ पे भी ये बॉर्डर है और इसमें पाइपिंग भी लगी हुई है, तो इसको हम अलग से लगाएंगे बाद में। इसको निकाल लेंगे, पाइपिंग को बाद में लगाएंगे आधा आधा करके। अब यहाँ पे हमें कपड़े को करना है डबल, इस तरीके से हमें डबल करना है। तो ये जो बॉर्डर वाला कपड़ा है इसको हम पीछे की साइड लेंगे, देखो इस तरीके से लेंगे। तो ये हमारा पीछे का है। अब देखिए एक बात मैं आपको बताना भूल गई कि जैसे हम यहाँ पे बीच में से काटेंगे ना इसको ऐसे, तो ये आगे का हुक्का हो जाएगा। अगर हम यहाँ पे बगली की साइड हुक लगाना चाहें तो हम इसको काटेंगे नहीं, फिर हम यहाँ पे बगली की साइड हुक या चेन लगा लेंगे। तो हम यहाँ पे बगली की साइड चेन या हुक लगाएंगे, तो इसलिए हम इसको बंद वाला पार्ट लेंगे। देखो ऐसे करके हमें यहाँ से लेना है, बंद वाला जो पार्ट है ना यहाँ से बंद है तो हमें आगे का पल्लर बंद ही लेना है। और पीछे की साइड हमें बॉर्डर लेना है, तो वो हमने पीछे का पल्लर बॉर्डर वाला निकाल लिया। और साड़ी का जो कपड़ा है उसको थोड़ा बड़ा ही काटेंगे। और देखिए वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ सीखना या पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं आपकी सारी कमेंटें पढ़ती हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये कपड़ा बचा हुआ है बाजू के लिए, तो इसकी जो चौड़ाई है वो पंद्रह इंच की है डबल करके। तो यहाँ पे हमें एक टुकड़ा लगाना पड़ेगा, जो मैं हमेशा आपको बोलती हूँ जब भी आपका कपड़ा कम है तो आप यहाँ पे जोड़ लगाएं। इस तरीके से हम इसको जोड़ेंगे और यहाँ पे हम अपनी बाजू रखेंगे ऐसे करके। तो देखिए ये आ जाएगी हमारी बाजू ऐसे। तो साड़ी का कपड़ा तो हमें बड़ा ही काटना है। ये हो गई हमारी बाजू। अब देखिए हमारा तीरा रह गया है।
अब देखिए हमने इसको ऐसे रखना है, फिर हम यहाँ पे जोड़ लगा लेंगे, क्योंकि फिर कपड़ा ही नहीं बचा है, इसमें कपड़ा नहीं है तो हम क्या करें। अब यहाँ पे बीच में जोड़ लगाना पड़ेगा। इसको भी थोड़ा बड़ा ही काटेंगे। ये हमारा तीरा हो गया। अब हमें हुक और काज वाली पट्टी निकालनी है, तो यहाँ से हम निकालेंगे। अब यहाँ पे इसकी जो चौड़ाई है वो पाँच इंच है, तो जितनी भी हमें पट्टी चाहिए लंबाई में उतनी हम पट्टी ले लेंगे इस तरीके से, और इसको हम डबल करके लगा लेंगे। देखो ऐसे डबल करके लगाएंगे। अगर अस्तर लगाना चाहें तो अस्तर भी लगा सकते हैं। ये हमारे पास जो पट्टियाँ हैं, कपड़ा बचा हुआ है, तो इसमें से हम निकाल लेंगे दो पट्टी। तो एक पट्टी तो हमें डेढ़ इंच की चौड़ाई चाहिए, तो यहाँ पे हमने एक पट्टी की डेढ़ इंच की चौड़ाई ली है। ये डेढ़ इंच की चौड़ाई है और इसकी चौड़ाई है हमारी ढाई इंच। तो ये ढाई इंच की चौड़ाई हो गई। और अब ये कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हमें पट्टी निकालनी है। तो यहाँ पे हम कपड़े को तिरछा करेंगे ऐसे करके। गले के लिए हमें पट्टी निकालनी है तो कपड़े को तिरछा ही करना है। अब इसके बाद देखो हम यहाँ पे लेंगे पट्टी की चौड़ाई डेढ़ इंच। तो यहाँ पे हमने डेढ़ इंच की चौड़ाई ली है और देखो इसको हमें ऐसे करके जोड़ना है पट्टी को, ऐसे इस तरीके से जोड़ेंगे ऐसे करके। तो यहाँ पे हम सारी पट्टियों को ऐसे ही जोड़ लेंगे, फिर गले में लगा लेंगे। अगर आप पे गले में पाइपिंग लगाना नहीं आता, पट्टी लगाना नहीं आता है, तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें, मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से गले को तैयार करना बताया है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा आगे का पार्ट है। तो जैसे मैंने आपको बोला, अगर आप चाहें तो इसको बीच में से काट लें, यहाँ पे आप काट लें इसको, तो ये आगे का हुक वाला हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे साइड में चेन लगाना चाहें, हुक लगाना चाहें तो आप ना काटें, मैंने दोनों तरीके से आपको बताया है। और ये हमारा है तीरा, नीचे का तीरा, और ये हमारा पीछे का पल्लर है, ये पीछे का पल्लर है। और ये है हमारी बाजू, ये हमारी बाजू है। और जैसे ये पट्टी है तो इसको हमें चौड़ाई बढ़ानी है, तो इसको हमें जोड़ना है। तो जैसे मैंने आपको बोला, अगर स्टिचिंग नहीं आती है तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें, मैंने बहुत आसान और सरल तरीके से स्टिचिंग भी बताई है अस्तर वाले ब्लाउज की। अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आशा करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हाँ, जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।